लेग रूम और हेड रूम आपको दिखाऊंगा इसमें। ये एसेसरी वाली वेंटिलेटेड सीट्स भी यहाँ पर लगाई गई है। साइड इम्पैक्ट को झेलने के लिए यहाँ पर प्रॉपर। दोस्तों आप लोगों की काफ़ी दिनों से डिमांड आ रही थी कि पेट्रोल tata curvv का वीडियो कहाँ है, डीजल का कहाँ है, तो ये है भैया वीडियो। इसमें हम चार वेरिएंट कवर करने वाले हैं। गाड़ी में क्या मिलता है, क्या नहीं मिलता है, उस पर बात करेंगे। स्पेस कितना मिलता है उस पर बात करेंगे। क्या यूनिक है इस गाड़ी में उस पर भी बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। पूरा देखना, सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाली है प्राइस के साथ। प्राइसिंग काफ़ी अट्रैक्टिव है, नौ लाख निन्यानवे हज़ार से गाड़ी की शुरुआत होती है। अगर हम बात करें बसॉल्ट की, उसका जो टर्बो पेट्रोल इंजन है वो काफ़ी महंगा है, लगभग इससे एक से डेढ़ लाख रुपए महंगा। तो यहाँ पर टाटा खेल गई है। अब शुरुआत करते हैं ऐसी जगह से जहाँ पर टाटा को महारत हासिल है। आ जाइए। तो सबसे पहले बात करते हैं बॉडी शेल की। यहाँ पर ये रखा हुआ है, इसमें डिफरेंट टाइप ऑफ स्टील का यूज़ किया गया है। इधर देखिए आप, यहाँ पर जो रेड वाला है एडवांस हाई स्ट्रेंथ स्टील है और ये जो ब्लू वाला है हाई स्ट्रेंथ स्टील है। और ये जो प्लेटफॉर्म है वो है Atlas adaptive tech forward lifestyle architecture. और यहाँ पर देखिए कहाँ कहाँ पर इन्होंने एडवांस हाई स्ट्रेंथ स्टील का इस्तेमाल किया हुआ है। आप इधर देख सकते हैं इस कॉर्नर पे, और आप रूफ में देख सकते हैं उस कोने में, इधर देख सकते हैं सेंटर में जहाँ पर आपका सेंटर कंसोल रहता है ताकि आगे से इम्पैक्ट हो तो बॉडी सेल के अंदर कोई फ़र्क ना पड़े। इधर साइड में इन्होंने यूज़ कर रखा है। और इधर देखिए आप फुटवेल एरिया में भी इन्होंने जो है एडवांस हाई स्ट्रेंथ स्टील का इस्तेमाल किया हुआ है। आगे वाला एरिया आप यहाँ पर देखेंगे तो वहाँ पर ये एडवांस हाई स्ट्रेंथ स्टील नहीं मिलेगा क्योंकि ये होता है क्रम्पल जोन। और सबसे ज़बरदस्त बात यहाँ आई है, साइड इम्पैक्ट को झेलने के लिए यहाँ पर प्रॉपर जो है रॉड्स का इस्तेमाल किया गया है। ये काफ़ी गाड़ियों में मिसिंग होती है। VW की गाड़ी में ऐसे रॉड्स आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पर ये चीज़ दी गई है। कहने का मतलब है कि काफ़ी ध्यान दिया गया है सेफ्टी में, बॉडी सेल में, उसको रोबस्ट बनाने के लिए। अब चलते हैं इंजन की तरफ। आइए, आपको यहाँ पर तीन इंजन ऑप्शन मिलने वाले हैं। एक वही जो आपको टाटा Nexon में मिलता था, वो तो यहाँ पर शोकेस नहीं किया है। ये जो नया three cylinder turbo GDI engine है यहाँ पर रखा गया है इसको दिखाने के लिए। ये पावर निकालता है आपकी 125 bhp के आसपास और टॉर्क निकालता है 225 न्यूटन मीटर के आसपास। चलेगा कैसा वो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाएंगे। और यहाँ पर है ये डीजल इंजन की यूनिट जो कि आपने देखी होगी आपकी Nexon में। पेट्रोल टर्बो GDI और डीजल इंजन के साथ मैनुअल सिक्स स्पीड भी मिलेगा और सेवन स्पीड DCT भी मिलेगा। तो मैं जो चार वेरिएंट की बात कर रहा था उसमें सबसे पहला वेरिएंट जो है ये बेस से ऊपर वाला है, प्योर प्लस एस है, जिसकी एक्स शोरूम कीमत है ग्यारह लाख सत्तर हज़ार रुपये। अगर आप कॉम्पैक्ट SUV का मिड वेरिएंट चूज़ कर रहे हैं, अभी आपका प्लान है, जैसे सोनेट का मिड वेरिएंट हो गया, Nexon का मिड वेरिएंट हो गया और आपका Venue का मिड वेरिएंट हो गया, तो आप इसको देख सकते हैं क्योंकि काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है। वो कैसे मैं आपको दिखाऊंगा, क्योंकि फीचर्स की भी कोई कमी नहीं है और एस्थेटिक्स भी आप देख सकते हैं, सारा कुछ आपको मिलता है। डीआरएल मिलती है, कनेक्टेड नहीं मिलेगी आपको, जो है हेडलैम्प मिलेगी एलईडी, लेकिन आपको फॉग लैम्प नहीं मिलेगा। एज एन एसेसरी आप इसको लगा सकते हैं। यहाँ पर नीचे आपको पियानो फिनिश वगैरह मिल जाएगा और आपको जो ग्रिल में हल्का फुल्का क्रोम का ट्रीटमेंट भी देखने को मिल जाएगा। और साइड में अगर आप आएंगे तो आपको व्हील कवर मिलेंगे, काफ़ी स्टाइलिश है ये और ये आपको ऐसा लगेगा नहीं कि ये आपका नीचे वाला वेरिएंट है, क्योंकि देखने में ये काफ़ी अच्छे हैं। ये आपको झलक दिखा रहे हैं डायमंड कट अलॉय व्हील की। और जो व्हील का साइज़ है वो है सत्रह इंच का। ग्राउंड क्लियरेंस वही है जो आपको टाटा Nexon में मिलती है दो सौ आठ एम एम की। यहाँ पर कर्व की बैजिंग आपको देखने को मिलेगी और ओ आर वी एम में आपको इंडिकेटर मिलेगा। फ्लश डोर हैंडल भी आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे। और ऊपर देखिए आप, सबसे बड़ी बात, प्योर प्लस एस है तो इसमें पैनारोमिक सनरूफ मिल रही है आपको ग्यारह लाख सत्तर हज़ार में। मुझे क्या लगता है कि पैनारोमिक सनरूफ वाली ये सबसे सस्ती गाड़ी है, ठीक है। अगर आप सनरूफ नहीं चाहते हैं, प्योर प्लस वेरिएंट को भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, इससे लगभग सत्तर हज़ार रुपये सस्ता है वो। और बेस में देखो कुछ नहीं आता, ना ही इंफोटेनमेंट सिस्टम वगैरह आता है। अगर आप प्योर प्लस में जाते हैं तो उसकी एक्स शोरूम कीमत है लगभग ग्यारह लाख के आसपास और ये है ग्यारह लाख सत्तर हज़ार के आसपास। बस एक चीज़ इसमें ये है कि रेयर में आपको डिस्क ब्रेक देखने को नहीं मिलेंगे। आगे आपको कनेक्टेड टेल लैम्प नहीं मिलती है, पीछे भी नहीं मिलेगी, आप देख लो यहाँ तक है और फिर सेंटर में है थोड़ा सा और आपको राइट हैंड साइड में मिलेगी। ऊपर वाली जो स्टॉप लैंप है वो आपको देखने को नहीं मिलेगी। डीफॉगर यहाँ पर नहीं मिलेगा आपको। शार्क फिन एंटीना यहाँ पर आपको मिल जाता है। कैमरा भी दिया हुआ है इस वेरिएंट में। आपको जो है आपको म्यूजिक सिस्टम भी नहीं लगाना मिलता, कौन सा वाला है मैं आपको बताऊंगा। दो पार्किंग सेंसर आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो चलिए अब दिखाता हूँ अंदर आपको क्या क्या मिल जाता है इस प्योर प्लस एस वेरिएंट में। सबसे पहले डोर्स में देखिए आप, चारों पावर विंडो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी और कोई भी जो है चमकता धमकता प्लास्टिक यहाँ पर यूज़ नहीं किया गया है, ना किसी क्रोम का यूज़ किया गया है। प्लेन प्लास्टिक आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा और यहाँ पर भी आपको प्लास्टिक देखने को मिलेगा। और मैं सीटें आपको दिखा देता हूँ, फैब्रिक सीटें हैं और सीट हाइट एडजस्टेबल फीचर इसमें है, मैनुअल इसमें है और ये मैनुअल वेरिएंट है। अब स्टीयरिंग व्हील मैं आपको दिखाता हूँ, सबसे पहले इधर आइए। इसमें आपको क्रूज कंट्रोल मिलने वाला है, ये कितनी अच्छी बात है। प्योर प्लस में भी आपको क्रूज कंट्रोल मिलेगा, ये तो खैर प्योर प्लस एस है। यहाँ पर आप देखिए ये वाला जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है जो बेसिक वाला आता है, जैसे आपने आई सी एन जी वेरिएंट्स में देखा होगा, उनसे ज़्यादा मुझे सही लगता है। स्टीयरिंग में आपको टिल्ट एडजस्टमेंट मिलता है, यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको ओ आर वी एम के कंट्रोल मिल जाएंगे। इंफोटेनमेंट सिस्टम देखिए आप, ये आपको कैसा मिलता है, जैसा सबसे पहले आया था सात इंच का, अब जो है ये प्रॉब्लम फ्री चलता है। पहले बहुत दिक्कतें आई थी इसमें, अब ठीक है ये, इससे कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है।
डे नाइट मैनुअल IRVM आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आपको जो है केबिन लाइट मिल जाएगी, एलईडी है, सनरूफ का कंट्रोल यहाँ पर है जैसे आपको टॉप वेरिएंट में मिलता है। और जो डैशबोर्ड का लेआउट है वैसा ही मिलेगा जैसा आपको Nexon में मिलता है। मुझे लग नहीं रहा कि मैं कर्व में बैठा हूँ लिटरली। इस वाले एरिया को अगर आप देखेंगे आपको ऐसा लगेगा कि ये फैब्रिक का है, लेकिन ये हार्ड प्लास्टिक है। सारी जगह आपको हार्ड प्लास्टिक मिलेगा। सीटों का कुशन देखिए अब आप, सीटों का कुशन अच्छा है और ये फैब्रिक भी थोड़ा सा सॉफ्ट मुझे लग रहा है। अब आते हैं सेंटर कंसोल की तरफ। यहाँ पर आपको टच पैनल मिलने वाला है जैसे आपको top of the line variant में मिलता है। आपको एसी मैनुअल मिलेगा यहाँ पर, ऑटो एसी नहीं है। और सेंटर कंसोल में जैसा आपने Nexon में देखा था वैसा ही मिलता है। और अच्छी चीज़ ये है कि इस गाड़ी में आगे चार कप होल्डर मिलते हैं, दो यहाँ पर हैं और आपके दो डैशबोर्ड के अंदर हैं जो कभी भी इस्तेमाल नहीं हो सकते। और सिक्स स्पीड मैनुअल यहाँ पर है। इंजन इसमें वही मिलता है जो Nexon में मिलता है, 120 PS की पावर निकालता है और साथ के साथ 170 एनएम का टॉर्क निकालता है। इसके ब्रोशर में मैंने देखा था ना, उसमें मेंशन किया हुआ था कि इस इंजन को स्मूथ कर दिया है उन्होंने, स्मूथ वर्ड का इस्तेमाल किया हुआ था ब्रोशर में। अब देखते हैं क्या चेंजेस हुए हैं, कोई ट्यूनिंग में अंतर हुआ है या फिर नहीं हुआ है, वो तो चलाने में आपको पता चलेगा। मुझे तो नहीं लगता है कि इसके ऊपर कुछ करवाने की ज़रूरत है इस गाड़ी में। अगर आप अलॉय व्हील लगवा लेते हैं वो आपकी इच्छा है, अगर लगा लेंगे तो गाड़ी पूरी कंप्लीट हो जाएगी। मतलब कि ग्यारह लाख सत्तर हज़ार में इन्होंने ऐसी गाड़ी दी है आपको, आपको बाहर छिड़वाने की ज़रूरत नहीं है। और अगर सेफ्टी फीचर की मैं बात करूं, सारा कुछ इसमें आपको मिल जाता है। छः एयरबैग मिलते हैं, थ्री पॉइंट सीट बेल्ट मिलती है, ट्रैक्शन कंट्रोल के सारे फीचर्स आपको इसमें मिल जाते हैं। चलो अब हाथ के हाथ आपको स्पेस टेस्ट करके दिखाता हूँ कितना मिलता है इसमें आपको। तो आगे जो है योगेश बैठा हुआ है, उसकी हाइट है छः फीट दो इंच, मेरी है छः फीट चार इंच। मैं आपको स्पेस दिखाता हूँ पीछे, लेग रूम और हेड रूम आपको दिखाऊंगा इसमें। अब मैं आपको बताऊँ, ईवी से तो इसका फ्लोर जो है नीचा है, मतलब सही है। मुझे लेग रूम मिल रहा है, नी रूम यहाँ पर मिल रहा है, लेकिन हेड रूम जो है थोड़ा सा मेरे लिए कम है, लेकिन हाँ Nexon ईवी से बेटर है। और सीटों की कुशनिंग अच्छी है, अंडर थाई सपोर्ट भी अच्छा है जिनकी हाइट कम है। मेरी हाइट ज़रूरत से ज़्यादा है तो मुझे थोड़ा सा कम लग रहा है, लेकिन हाँ फिर भी कंफर्ट के साथ मैं पीछे वाली रो में बैठा हूँ इस गाड़ी में। सीटों के पीछे जो मैगजीन होल्डर होता है, थोड़ा बहुत स्पेस होता है, वो आपको देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन यहाँ पर आपको रेयर एसी वेंट मिल जाएंगे और USB A और USB C charging port यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर थर्ड जो हेडरेस्ट है सेंटर में वो आपको नहीं मिलेगा, आपको आर्म रेस्ट भी यहाँ पर नहीं मिलने वाला है। अच्छी बात यह है कि पीछे पार्सल ट्रे आपको मिल रही है। अब देखिए मैं आराम से बैठा हूँ इसमें, अब मेरा हेडरूम देखिए, हल्का सा बच रहा है अभी इसमें। बूट स्पेस की बात करें 500 लीटर का इसमें बूट स्पेस आपको मिल जाता है, लेकिन जो सेकंड रो है ना 60-40 फोल्ड नहीं हो सकती। अब नीचे क्या मिलता है वो देख लेते हैं हम। यहाँ पर बूट लाइट भी इसमें आपको नहीं मिलने वाली है। ये आपको स्पेयर व्हील मिल जाता है और ये टूल किट आपको मिल जाती है। तो इतना ही कुछ है इस वेरिएंट में। अब चलते हैं अगले वेरिएंट में जो कि है क्रिएटिव एस। तो अगला वेरिएंट है आपका क्रिएटिव प्लस एस। अगर आपके पास थोड़ा सा पैसा ज़्यादा है तो आप इस वेरिएंट में जा सकते हैं। इसमें क्या क्या आपको देखने को मिल जाएगा वो आपको बताता हूँ। डीआरएल इसमें पूरी आपको कनेक्टेड मिलेगी, सेंटर में भी आपको मिलेगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं 360 डिग्री कैमरे का कैमरा क्रिएटिव प्लस एस में, ठीक है। क्रिएटिव एस में जो आपकी सनरूफ है वो नहीं मिलेगी, लेकिन ये क्रिएटिव प्लस एस है। और यहाँ आप देखिए आपको फॉग लैम्प भी देखने को मिल जाएगी, फ्रंट पार्किंग सेंसर भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। अब चलते हैं साइड की तरफ। साइड में अगर आप आएंगे तो आपको अलॉय व्हील यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं। फुल साइज़ का व्हील यानी कि 18 इंच का व्हील यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। इसमें आपको इलेक्ट्रिक फोल्डेबल और इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल ORVM मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट सेंसर देखने को मिलेगा। कहने का मतलब ये है इस गाड़ी के अंदर आपको पुश स्टार्ट बटन मिलने वाला है। अब देखिए ज़्यादा अंतर नहीं है प्योर प्लस एस में और इसमें अलॉय व्हील का अंतर आपको बाहर से देखने को मिलेगा मोटा मोटा। आपकी जो फिनिशिंग है सारी चीज़ें इसमें एक जैसी है, जैसे कि ये जो क्रोम की लाइन है वो आपकी प्योर प्लस एस में भी आपको मिलने वाली है। अब चलते हैं पीछे की तरफ। पीछे क्या मिलता है वो देखते हैं। पीछे आपको मिल रही है कनेक्टेड टेल लैम्प, एक थोड़ा सा चेंज देने के लिए। और ऊपर आप देखिए रेयर डिफॉगर आपको देखने को मिलेंगे इसमें। इसमें वाइपर किसी भी वेरिएंट में नहीं है। इसमें अगर आप देखेंगे तो डोर खोलने वाला जो लीवर है क्रोम का आपको दिखाई देगा। यहाँ पर सिल्वर की फिनिशिंग दी गई है अलग से, थोड़ा सा अलग लग रहा है ये प्योर प्लस वेरिएंट से। हल्का सा सॉफ्ट टच, कुछ ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है, वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। अब आते हैं अंदर। सीटें जो हैं वो फैब्रिक वाली हैं। सीट हाइट एडजस्टमेंट इसमें भी मैनुअल आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ देखिए आप स्टीयरिंग व्हील पे आपको थोड़े से एलिमेंट अलग नज़र आने वाले हैं। यहाँ पर जो है आपको पियानो फिनिश में सिल्वर कलर देखने को मिलेगा और यहाँ पर क्रूज़ कंट्रोल वगैरह सब कुछ आपको मिलेगा। प्योर प्लस एस में ही मिल जाता है तो इसमें भी मिलेगा। यहाँ पर मैं आपको गाड़ी को ऑन करके दिखाता हूँ। पुश स्टार्ट बटन है इसमें। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको top of the line variant वाला मिलेगा। इधर आप देखिए 10 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको मिलेगा। यहाँ पर जो है एम्बिएंट लाइटिंग आप देख पा रहे होंगे जो कि मोड चेंज करने के साथ साथ चेंज होती है। इधर जो है स्टिचिंग वगैरह दी गई है और हल्का सा जो है आपको सॉफ्ट टच यहाँ पर देखने को मिलेगा। IRVM आपको मैनुअल ही मिलने वाला है। इसमें जो है ये प्लस एस वेरिएंट है तो आपको पैनोरामिक सनरूफ मिलेगी। यहाँ पर जो एसी यूनिट है वो ऑटो है और बाकी सेंटर में आपको कुछ भी अलग देखने को नहीं मिलेगा प्योर प्लस एस से। एक और चीज़ इसमें आपको 360 डिग्री कैमरा देखने को मिल जाता है।
फीचर्स थोड़े बहुत ऐड ऑन हुए हैं, जैसे कि सेफ्टी फीचर में आपका हिल डिसेंट कंट्रोल आपको मिल जाएगा इस वेरिएंट में, ऑटो हेडलैम्प मिल जाएंगे, ऑटो वाइपर इसमें आपको मिल जाएगा। अब चलते हैं रियर सीट में, वहाँ पर आपको क्या एक्स्ट्रा मिलता है वो आपको दिखाता हूँ। इसमें अच्छी बात बताए क्या है, आपको जो है सेंटर में आर्मरेस्ट मिल जाएगा, वो भी दो कप होल्डर के साथ, अच्छी बात है। लेकिन बीच में जो हेडरेस्ट है इसके टॉप वेरिएंट में भी नहीं है, हम इसको बेस वेरिएंट में ढूंढ रहे थे लेकिन इसके टॉप में भी नहीं है। और बूट की अगर हम बात करें, यहाँ पर आपको बूट लैंप मिल जाती है। तो अगला वेरिएंट है आपका अकम्प्लिश्ड एस। इसमें ज़्यादा चेंजेस आपको बाहर से देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन हाँ ये एसेसराइज वर्जन है, इसमें कई चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, जैसे ये क्रोम गार्निश साइड में लगा रखी है और अंदर भी काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें मैं आपको दिखाने वाला हूँ। ये कर्व का जो मैस्कोट है यहाँ पर लगाया हुआ है, ये एसेसरी का पार्ट है। फ्रंट फ्रंट में फॉग लैम्प और हेड लैम्प आपको वैसे ही मिलेगी, 360 डिग्री कैमरा आपको मिलेगा और फ्रंट पार्किंग सेंसर मिलेंगे। साइड में फुल साइज़ के जो व्हील है 18 इंच के वो आपको मिलने वाले हैं। यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं क्रोम लगाया हुआ है, ये एसेसरी का पार्ट है। रिक्वेस्ट सेंसर आपको यहाँ पर मिल जाएगा। अगर मैं ओपन करूँ इसको, इसमें आपको देखने को मिलेगी लेदराइट सीट और इसमें वेंटिलेशन भी है फ्रंट की सीटों में, और ये पावर एडजस्टेबल सीटें हैं जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और अगर अंदर देखेंगे इंफोटेनमेंट सिस्टम इसमें जो है 10 इंच का आपको मिलेगा देखने को। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसमें वेंटिलेटेड सीट हैं, इसमें दो दो वेंटिलेटेड सीट है। यहाँ पर आप देखिए एसेसरी वाली वेंटिलेटेड सीट भी यहाँ पर लगाई गई है। इसके जो कंट्रोल है यहाँ पर है, आप TataMotors की एसेसरी डिवीज़न से ये एसेसरी खरीद सकते हैं जो कि कनेक्टेड है आगे। अभी आप इसमें देख रहे होंगे मैनुअल हैंड ब्रेक है, लेकिन अगर आप टर्बो जीडीआई या फिर डीजल इंजन की तरफ जाते हैं तो उसमें आपको इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक मिलने वाला है। और साथ के साथ अगर उन्हीं सेम इंजन ऑप्शन में जाते हैं तो आपको रेयर में डिस्क भी मिलेंगे। ये जो इंजन है वो normal M P F I turbocharge petrol engine है।
अब आप पूछेंगे जो नॉर्मल पेट्रोल टर्बो है और जो टर्बो जीडीआई है उस इंजन में कितने पैसों का अंतर है? अंतर है एक लाख तीस हज़ार का अगर आप सेम वेरिएंट में जाते हैं तो।
इसमें आपको एयर प्यूरीफायर भी मिल जाएगा, रियर सीट को रिक्लाइन करने का ऑप्शन भी मिल जाएगा, सिक्सटी फोर्टी रियर सीट भी मिल जाएगी। इसमें आपको नौ स्पीकर मिलेंगे आपको JBL के, जिसमें कि चार स्पीकर है, चार ट्वीटर है, एक सब वूफर है। आवाज़ इसमें आपको काफ़ी अच्छी सुनने को मिलेगी। 360 डिग्री कैमरा तो इससे नीचे वाले वेरिएंट पे भी आपको मिल गया था। तो ये है इसका top of the line variant Accomplished plus A, जिसमें कि एडास आपको मिलता है लेवल टू का और 20 आपको फीचर्स मिल जाते हैं एडास के अंदर। पावर टेल गेट भी इसमें आपको मिल जाती है, इलेक्ट्रॉनिक हैंड ब्रेक आपको मिल जाता है और ऑटो होल्ड के फीचर्स के साथ। अंदर आइए और कुछ दिखाता हूँ इसमें। बाहर से लगभग ये देखने में अकम्प्लिश्ड प्लस एस और क्रिएटिव प्लस एस के जैसी आपको दिखाई देगी। आप लोगों की सबसे पसंदीदा चीज़ 12 इंच का इसमें इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको देखने को मिल जाएगा और अंदर जो कलर है सीटों का आप देख सकते हैं। और ये आपको अकम्प्लिश्ड प्लस एस में भी देखने को मिलेगा सेम कलर। और ये जो आपकी सीट बेल्ट है इसको आप आप डाउन कर सकते हैं, मतलब कि आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो मैंने इतने सारे वेरिएंट्स आपको कर्व के दिखा दिए हैं, हालांकि सभी में सनरूफ थी। अगर आपको सनरूफ नहीं चाहिए तो बिना सनरूफ का वेरिएंट भी आप ले सकते हैं, ऑप्शन है। Top of the line variant में जिसमें आपको एडास मिलता है उसमें आपके पास ऑप्शन नहीं है सनरूफ को ना सेलेक्ट करने का। बाकी आपको सबसे अच्छा variant, value for money variant कौन सा लगा? मुझे तो प्योर प्लस एस लगा, उसमें सारा कुछ आपको मिल जाता है, कीमत भी कम है, वो उस प्राइस में आ जाती है जितने में आपको कॉम्पैक्ट एसयूवी के मिड वेरिएंट मिलते हैं। जिनका बजट कम है उस वेरिएंट को आप सेलेक्ट कर सकते हैं और बिना बाहर से छेड़छाड़ करवाए आप अपनी गाड़ी को चला सकते हैं। जितने भी फीचर्स उसमें आपको मिलते हैं उसका मज़ा आप ले सकते हैं। बाकी ये गाड़ी चलती कैसी है, नया वाला इंजन कैसा परफॉर्म करता है, वो हम बताएंगे आपको 19 तारीख को 12 बजे। वीडियो ज़रूर देखना, वीडियो का इंतज़ार ज़रूर करना। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं बहुत जल्द आपसे एक नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, ख्याल रखिए अपना, भारत माता की जय।